नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे एकदम अनोखी और एकदम नई रेसिपी जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। एकदम नई रेसिपी है फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो मार्केट में गोभी तो आ ही रही है, तो क्यों ना गोभी से हम नई रेसिपी बनाएँ। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने गोभी को कट कर लिया है, यानी हमें डंठल को यूज़ नहीं करना है, सिर्फ हमें गोभी का ही यूज़ करना है। तो चलिए भाई हाथों से हम इसको इस तरीके से तोड़ लेंगे और हम इसको ना ज़्यादा बड़ा और ना ज़्यादा इन्हें छोटा कट करेंगे। तो जो बाकी का एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम निकाल देंगे। तो यहाँ पे गोभी हमारी कट के बढ़िया से रेडी हो गई, आप देख सकते हैं। और जो हमारा डंठल बचा है उसको आप आलू और डंठल को बना करके खा सकते हैं, फेंकिएगा बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पे हमने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे और अब यहाँ पे हम इसमें अपनी गोभी डाल देंगे। तो गोभी डाल के हम जो है इसको एक उबाला आने तक यानी दो तीन मिनट तक पका देंगे, ताकि जो गोभी में थोड़ी बहुत गंदगी या स्मेल होती है वो भी अच्छे से निकल जाएगी और थोड़ी गोभी हमारी हल्की सी सॉफ्ट भी हो जाएगी। ज़्यादा हमें ओवर कुक नहीं करना है कि गोभी हमारी कुक हो जाए, क्रंची रहे, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए भाई इसमें एक उबाल आ गया है, इससे ज़्यादा अब हम गोभी को नहीं पकाएँगे। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट में, फ्लेम को कर देंगे हम बिल्कुल बंद। तो चलिए भाई एक बॉयल आने के बाद हमने सभी गोभी को निकाल दिया है और अब हम इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो जब तक हमारी गोभी ठंडी होगी तब तक कि हम नेक्स्ट प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने दो तीन प्याज को कट कर लिया है, ये छोटे प्याज हैं तो मैंने दो से तीन ले लिए हैं, अगर बड़े प्याज हों तो आप दो प्याज भी ले सकते हैं। तो चलिए भाई हमने इन्हें लंबा लंबा काट लिया है। हाथों से हम इन्हें हल्का हल्का सा रब करेंगे और इनके पेटल्स खुल जाएँगे। इस तरीके से ज़रूर से कर लीजिएगा। इस रेसिपी में इस तरीके से प्याज बहुत ही बढ़िया लगता है। तो चलिए भाई यहाँ पे हमने एक कटोरी बेसन ले लिया है। नाप के हिसाब से आप कटोरी या कप भी ले सकते हैं, तो मेजरमेंट के हिसाब से ही हम लेंगे। तो उसी कटोरी से एक चौथाई कप मैंने सूजी ले ली है। तो इस रेसिपी में सूजी ज़रूर डालिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए भाई अब यहाँ पे हम अजवाइन डाल देते हैं, साथ ही में रेड चिली पाउडर डाल देंगे और बहुत थोड़ा सा मैंने यहाँ पे चाट मसाला डाला है, बहुत ही बढ़िया लगता है। साथ ही में एक पिंच मैंने हल्दी डाली है, आप डालें या फिर इसको स्किप भी कर सकते हैं। साथ में मैंने थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल दिया है और अब यहाँ पे हम डाल देंगे ऑरिगेनो सीजनिंग। ये बहुत ही बढ़िया इससे टेस्ट आता है, हो तो डालिएगा, वरना जो है इसमें आप आमचूर का पाउडर या चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो चलिए भाई, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इसको हम बढ़िया से फेंट लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके ही हमें इसको फेंट लेना है। थोड़ा पानी डालिए, फिर फेंटिए, फिर थोड़ा पानी डालिए, फिर फेंटना है। इस तरीके से फेंटने से जो हमारा बेसन है बढ़िया से फिटेगा भी और जो हम नाश्ता बनाने वाले हैं ना, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेगा और बहुत ही ज़्यादा फूला फूला बन करके तैयार होगा। तो चलिए भाई कंटिन्यूसली हमें इसे फेंट लेना है। सूजी के कारण इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा जाएगा, लेकिन आप कंसिस्टेंसी का ध्यान रखिएगा। तो ना ज़्यादा हमने इसे पतला और ना ज़्यादा गाढ़ा घोल बनाया है। तो चलिए घोल हमारा तैयार है। अब हम इसमें गोभी डाल लेंगे और साथ ही में इसमें ऐड करेंगे मेथी। तो मेथी हमने यहाँ पे थोड़ी ऐड की है, लेकिन मेथी ज़रूर से ऐड कीजिएगा। बहुत ही बढ़िया एकदम नई रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर इस तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगने वाली है। तो साथ ही में ऐड कर देंगे हमने जो प्याज काट के रखे थे, सभी को ऐड कर दिया है। अब हम इसको चम्मच की सहायता से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से मेथी डाल करके जब हम ये नाश्ता बनाएंगे ना, तो आप खुद ही कहेंगे कि ये ट्रिक्स हमें पहले क्यों नहीं मालूम था। तो लीजिए, हमने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया। मिर्च डालना मैं भूल गई थी, तो चलिए हम इस स्टेज पे ही इसमें ऐड कर देते हैं। तो सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है, हमारा बिल्कुल बनके तैयार है। तो यहाँ पे कढ़ाई में मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इस नाश्ते को डालेंगे। तो चलिए भाई, तेल भी हमारा बढ़िया से गर्म हो गया है और अब हम इसमें डालेंगे अपनी गोभी, प्याज और मेथी की बहुत ही बढ़िया पकौड़ियाँ। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। आज से पहले आपने पकौड़े तो हज़ारों बार बनाए होंगे और खाए भी होंगे, लेकिन गोभी मेथी कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है फ्रेंड्स, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार ये रेसिपी लगेगी। तो मेरी गारंटी है फ्रेंड्स, अगर इस तरीके से आप एक बार गोभी, मेथी और प्याज की पकौड़ियाँ बना लेंगे ना फ्रेंड्स, तो यकीन मानिए आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए भाई, हमने सभी पकौड़ियों को डाल लिया था। हल्की हल्की नीचे से सुनहरी होने लगी हैं, तो हम इन्हें अलट पलट कर लेंगे और बढ़िया से इसमें सुनहरा कलर और क्रंच आने तक इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। तो डिस्टर्बेंस के लिए सॉरी फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे यहाँ पे भागवत हो रही है तो आपको बैक म्यूज़िक सुनाई दे रहा होगा, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। लेकिन जो है रेसिपी आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया बनी है फ्रेंड्स। तो लीजिए, हमारा जो पकौड़ियों में सुनहरा कलर आ गया है, तो एक दो मिनट के लिए हम इन्हें और अच्छे से क्रंची होने देंगे ताकि बहुत ही बढ़िया एकदम खस्ता क्रंची हमारी पकौड़ियाँ बने। तो जो हमने इसमें सूजी डाली है ना, उससे तो ये पकौड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनेंगी। इस रेसिपी को आप मेरी बताई हुई ट्रिक्स के साथ में ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए, बातों बातों में इनमें सुनहरा कलर आ गया है, अब हम इनको निकाल लेंगे। वाह, आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया ये रेसिपी बन करके तैयार होती है फ्रेंड्स। ज़रूर बनाइएगा मेरे कहने से, क्योंकि इस समय गोभी आ रही है। बहुत ही बढ़िया ये रेसिपी बनेगी, बच्चे बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो लीजिए हमने एक बैच बना लिया है। इसी तरीके से हम अपना सेकंड बैच भी इसी तरीके से डाल लेंगे। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, फ्लेम को हमें हाई में ही सभी को डाल करके ले लेना है। अगर आप इनको लो फ्लेम पे डालेंगे तो ये हल्का सा तेल एब्जॉर्ब कर लेंगी, जो हमें खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि सूजी है, हमने इस रेसिपी में डाली है तो सूजी थोड़ा सा तेल एब्जॉर्ब करती है। लेकिन अगर आप हाई फ्लेम पे इसे सेकेंगे ना तो ये बिल्कुल भी तेल एब्जॉर्ब नहीं करती है। मैं आगे रेसिपी में आपको ये चीज़ दिखाऊंगी। बहुत ही बढ़िया फ्रेंड्स ये रेसिपी है, एकदम नई रेसिपी है। आज से पहले आपने यूट्यूब में भी ऐसी रेसिपी नहीं देखी होगी। तो चलिए भाई, ये भी नीचे से सिक गए हैं, अब हम इनको भी पलट लेंगे। तो लीजिए हमने सभी को पलट लिया है और बढ़िया सुनहरा कलर होने तक हमने इन्हें भी बढ़िया से सेक लिया है। तो चलिए भाई, सभी को हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो लीजिए हमारे गोभी, आलू और मेथी के क्रंची क्रिस्पी पकौड़े बन करके बिल्कुल तैयार हैं। आवाज़ आप देख सकते हैं कितने बढ़िया क्रिस्पी और क्रंची ये बने हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस अनोखी और एकदम नई रेसिपी को बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितने बढ़िया क्रंची, यकीन मानिए फ्रेंड्स, जब भी मैं इस रेसिपी को ट्राई करती हूँ मेरे घर में ये सभी को बहुत ही बढ़िया लगती है। जो मेथी नहीं भी खाते हैं वो भी इस रेसिपी में बिल्कुल भी पहचान नहीं कर पाते कि हमने इस रेसिपी को मेथी से बना करके तैयार किया है। वो मज़े लेके गोभी, मेथी और प्याज के क्रंची क्रिस्पी पकौड़े बहुत ही मज़े से एंजॉय करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसको रेड चिली के साथ खाइए या टमाटो केचप के साथ खाइए या फिर ग्रीन चिली सॉस के साथ एंजॉय करिए, बहुत ही बढ़िया लगती है।
क्रंच दिखाती हूँ।
तो आप क्रिस्प देख सकते हैं इसका कितना बढ़िया क्रंची ये बना हुआ है। तो देखा आपने कितने बढ़िया क्रिस्पी और क्रंची हमारे पकौड़े बने। तो साथ में एक कप चाय का प्याला मिल जाए तो फिर पकौड़ों में चार चांद लग जाते हैं। तो बस वही वाली चाय बनाइए जो मैंने अपने चैनल पे आपको शेयर की है। तो रेसिपी आप मेरे चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। और बस शुरू हो जाइए, पकौड़ियाँ बिल्कुल तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी हो, मेहनत अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स।